नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो आज हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस की जो कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा निकली है 2018 के लिए, जिसके लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है और फॉर्म भरने की प्रक्रिया भी चल रही है और अंतिम रूप से 8 और 10 तारीख तक जो है उसको फॉर्म को भर के फाइनली सबमिट किया जा सकता है। तो दोस्तों, आप जैसा कि जानते हैं कि किसी भी परीक्षा की तैयारी में उसकी प्लानिंग सबसे बड़ा रोल प्ले करती है, क्योंकि बिना प्लानिंग के अगर किसी परीक्षा की तैयारी की जाती है तो सफलता के चांसेज कम हो जाते हैं। लेकिन अगर किसी परीक्षा के लिए के पहले उसकी विस्तृत एनालिसिस की जाए और उसके सिलेबस को, उसकी प्रकृति को, उसके टॉपिक्स को समझा जाए कि कौन से एरियाज जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, किन एरियाज से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, आपकी प्रायोरिटी क्या है, आपकी कमजोरियां क्या है, आप, आपका जो है मजबूत पक्ष क्या है, तो इन सबको मिला के जब एक मजबूत प्लानिंग की जाती है, एक जो है सिस्टमैटिक प्लानिंग की जाती है, तो किसी भी परीक्षा को में सफलता प्राप्त करना जो है इतना कठिन नहीं रह जाता है। आज मैंने दोपहर में आप लोगों को एक मैसेज किया था कि कितने लोग जो है यूपी पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और तो काफी रिप्लाई आए, 100 से अधिक लोगों ने रिप्लाई किया जिन्होंने मैसेज देखा होगा। आप लोगों में से कई लोगों ने वो मैसेज नहीं भी देखा होगा, मिस कर दिया होगा। तो ये मैं मान के चलता हूं कि काफी भारी संख्या में जो है इस चैनल के भी व्यूअर्स और सब्सक्राइबर हैं जो ये परीक्षा देने जा रहे हैं, इसके लिए तैयारी कर रहे हैं। तो चूंकि नोटिफिकेशन आपने पढ़ा है, उसकी सारी बातें आपको क्लियर हैं, नहीं पढ़ा है तो एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए कि फिजिकल की क्या प्रक्रिया है, उसकी फॉर्म भरने की एलिजिबिलिटी क्या है, डेट क्या है और आगे क्या-क्या होना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है। तो इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, इसमें आपका समय नहीं लूंगा। जो मेन बात है कि आज हम बात करेंगे कि जो यू, UP पुलिस कांस्टेबल का सिलेबस है वो उसका कंपोजिशन क्या है, उनमें टॉपिक्स क्या है, किन टॉपिक्स से कैसे क्वेश्चन आते हैं और उनका जो है फ्रीक्वेंसी क्या है, यानी प्रायोरिटी एरियाज जो है क्या है। तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे अगर आप तो जो है इसका पूरा विश्लेषण समझ पाएंगे और आपकी जो तैयारी है उसमें आपको हेल्प मिलेगी। आप सभी लोग जानते हैं कि 2018 में कुल 7 जो है पेपर हुए हैं, मतलब कांस्टेबल की परीक्षा तो भर्ती परीक्षा एक ही हुई है, लेकिन उनको 7 शिफ्ट में कुल 7 पेपर हुए हैं। तो उन सातों पेपर का मैंने समय देकर जो है एक विस्तृत एनालिसिस की है, उनके सारे टॉपिक्स को मैंने सूचीबद्ध किया है, लिस्ट किया है, उनसे कितने क्वेश्चन किस शिफ्ट में पूछे गए और फिर उसका एक एवरेज निकाला है। तो उस एवरेज के आधार पर क्या आपकी प्रायोरिटी है, कौन से टॉपिक से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये सब हम लोग जो है इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पहले एक ओवरव्यू देखते हैं। ये आपके सामने syllabus है जो आपने नोटिफिकेशन में देखा है। तो उसका पहला पार्ट क्या है, सामान्य ज्ञान यानी जीके। इसमें 38 प्रश्न होते हैं औसतन जो है एक पेपर में, कोई फिक्स नंबर नहीं है, ये कभी बढ़ भी सकता है एक दो क्वेश्चन, कभी एक दो क्वेश्चन घट भी सकता है। लेकिन जो 7 प्रश्न पत्र 2018 में हुए हैं उनका अगर औसत निकाला जाए तो सामान्य ज्ञान में 38 प्रश्न आए हैं। इसी तरह से सामान्य हिंदी में 37 प्रश्न आए हैं। संख्यात्मक योग्यता यानी मैथ और उससे रिलेटेड उसमें 22 प्रश्न पूछे गए हैं। उसके अलावा मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्ध यानी आईक्यू, तार्किक क्षमता यानी रीजनिंग एबिलिटी, तो ये सब मिलाकर इसमें जो है पुलिस ट्रेड से रिलेटेड भी जो क्वेश्चन शामिल होते हैं। तो इस तरह से कुल 53 क्वेश्चन जो है इस सेगमेंट से पूछे गए हैं। तो ये तो एक ब्रीफ ओवर ओवरव्यू रहा जो है पूरे syllabus का कि syllabus का जो है, अब इसमें आप देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा वेटेज किसका है, रीजनिंग वाले पोर्शन का, क्योंकि उससे 53 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और सबसे अच्छी बात इस परीक्षा की ये है कि अगर हम UPSSSC की परीक्षाओं से इसका कंपैरिजन करें तो इसका स्तर उससे जो है हल्का है, यानी इसमें अजीबोगरीब क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। सीधे सीधे स्टैटिक जीके के अच्छे क्वेश्चन जो आप जो है आपने पढ़ते आ रहे हैं हमेशा से, उस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। अगर आपने अच्छे से इसकी तैयारी कर ली तो बहुत ही फेयर चांसेज है, क्योंकि पचास हजार से अधिक, पचास हजार के लगभग पद भी हैं इसमें, और आज ही जो है कुछ और पद भी आए हैं जो है फायर डिपार्टमेंट के, जो इससे ही रिलेटेड है, सेम syllabus है, क्योंकि पुलिस विभाग ही उसका जो है विभाग भी है। तो जब आप इसकी तैयारी करेंगे तो उस, उसमें आपकी ऑटोमेटिक तैयारी होती रहेगी। तो जो लोग एलिजिबल है वो भी फॉर्म डालेंगे। एक और महत्वपूर्ण बात जो है, जिस तरह से हम लोगों ने अभी ग्राम विकास अधिकारी, पीसीएस प्री आदि के जो है टेस्ट सीरीज सफलतापूर्वक कंडक्ट कराए हैं और चल भी रही है, उसी तरह से हमारी टीम जो है इसी रिसर्च के आधार पर जो है कांस्टेबल परीक्षा के लिए भी जो है जल्दी ही एक बेहतरीन टेस्ट सीरीज की घोषणा करने जा रही है। लगभग 5 तारीख के आसपास आपको जो है एक डेमो टेस्ट भी उसका प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिससे आप जो है उसको समझ के जो है उसका मूल्यांकन कर सकेंगे टेस्ट सीरीज का। तो इसकी सूचना उस समय दी जाएगी। आज हम जिस जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं चलिए उसको आगे बढ़ाते हैं। अब हम स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं कि syllabus में Topic wise क्या विश्लेषण है पूरे कांस्टेबल के syllabus का।
तो दोस्तों अब हम लोग देखते हैं कि Topic wise syllabus से कहाँ-कहाँ से क्वेश्चंस किस तरह से आए हैं पिछले सात पेपरों में, और उसके आधार पर जो है एक औसत हम निकाल सकते हैं कि कितने किस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। तो ये सबसे पहले हम जीके की बात करते हैं। जीके में जैसा कि मैंने बताया कि अड़तीस प्रश्न जो है औसतन एक पेपर में आते हैं। तो सबसे पहला हम टॉपिक जीके का लेते हैं भारतीय इतिहास यानी इंडियन हिस्ट्री। इसमें टोटल सत्रह प्रश्न यानी सात पेपरों में पूछा गया है। तो अगर इस सेक्शन को हम अवॉइड भी कर दें तो कोई दिक्कत नहीं है। हमको एक पेपर के औसत से जो है ज़्यादा एनालिसिस से संबंध है। तो औसतन जो है भारतीय इतिहास से दो प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, यानी अड़तीस में दो प्रश्न भारतीय इतिहास से। फिर भारतीय कला एवं संस्कृति, इससे एक प्रश्न जो है औसतन पूछा गया है। भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान, ये इसका अच्छा जो है वेटेज है, इससे चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसकी तैयारी पे आपका फोकस ज़्यादा होना चाहिए। चूँकि ये पुलिस डिपार्टमेंट की पोस्ट है, पुलिस से रिलेटेड पोस्ट है, तो वैसे भी जितने भी भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान से संबंधित क्वेश्चन है उनका वेटेज इसमें ज़्यादा ही होगा। फिर भारत एवं विश्व का भूगोल, ये भी तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको इस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए पढ़ते समय। भारतीय अर्थव्यवस्था से सामान्यतः एक प्रश्न पूछा गया है। फिर इसी प्रकार से भौतिक विज्ञान से एक प्रश्न, रसायन विज्ञान से एक प्रश्न और जीव विज्ञान से तीन प्रश्न। तो इसका अर्थ ये हो गया कि पांच प्रश्न आपके साइंस से हो गए जिसमें Biology है। तो यानी अगर क्यूमुलेटिव रूप से देखा जाए तो पांच प्रश्न इस सेगमेंट से आ रहा है। तो साइंस जो है आपको ये पे भी ध्यान देना होगा। कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी, इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड या जो है telecommunication, mass communication, social media, इससे संबंधित कोई भी जो है एक क्वेश्चन एवरेज पूछा जा रहा है। फिर पुरस्कार एवं सम्मान की बात करें, जिनमें विभिन्न पुरस्कार और सम्मान किनको किन व्यक्तियों को मिले, तो अगर सात प्रश्न पत्रों में आज तक केवल तीन ही प्रश्न पूछे गए हैं, इसलिए यहाँ पर एवरेज जो है जीरो दिखा रहा है। फिर भी इसकी तैयारी करनी ही होगी आपको। पुस्तक एवं लेखक, ये एक इंपॉर्टेंट जो है सेगमेंट है जीके का, जिसमें दो क्वेश्चन जो है पर पेपर पूछे गए हैं अब तक, तो इसकी भी आपको अच्छे से तैयारी करनी चाहिए। फिर मिसलेनियस टॉपिक्स हैं, जैसे महत्वपूर्ण वर्ष एवं दिवस, यानी मान लीजिए पूछ लिया जाए कि जो है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कौन सा है, राष्ट्रीय बाल दिवस कौन सा है, युवा दिवस कौन सा है, तो इस तरह के क्वेश्चन जो है एक एक क्वेश्चन। फिर राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जिसमें यूनाइटेड नेशंस, उसके विभिन्न सारे अनुषांगिक संगठन, उसके अलावा भी जो है विश्व स्तरीय और राष्ट्र स्तरीय जो संस्थाएं हैं उनके बारे में क्वेश्चन, उनका मुख्यालय कहाँ पे है, इस तरह के जो है प्रश्न।
खेल से संबंधित एक प्रश्न, फिर सबसे ज़्यादा अगर वेटेज किसी का है तो वो है अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय घटनाक्रम, यानी पाँच क्वेश्चन, यानी पूरा करंट अफेयर्स नेशनल और इंटरनेशनल। इसको आप जो है अच्छे से पढ़िए, खासकर पिछले छः महीने का आपको जो है इसमें देखना पड़ेगा करंट अफेयर्स। और सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन अगर एवरेज में पूछा गया है वो पूछा गया है उत्तर प्रदेश विशेष से, जिसमें उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स और उत्तर प्रदेश का जीके। तो अगर आप चैनल को फॉलो कर रहे हैं लगातार तो आपने देखा होगा मैंने उत्तर प्रदेश विशेष पर जो है पूरी सुपर सीरीज बना रखी है और हर एक महीने में मैं उसको अपडेट करता रहता हूं। तो चैनल की जो सुपर सीरीज है उससे पूरा जीके, पूरा हिंदी, जितने भी टॉपिक्स हैं सब कुछ कवर हो सकता है अगर आप उसको पूरा देख लें। और आप देख भी रहे हैं क्योंकि आप लोग कमेंट में बताते रहते हैं। फिर बात आती है हिंदी की, तो हिंदी में सैंतीस प्रश्न औसतन पूछे जाते हैं इसमें से, और इसमें सबसे बड़ा वेटेज जो होता है जो जो मूल हिंदी ग्रामर जिसे कहते हैं, हिंदी व्याकरण, जिसमें हिंदी भाषा, हिंदी लिपि, वर्णमाला यानी स्वर व्यंजन, फिर अविकारी एवं विकारी। अविकारी एवं विकारी शब्दों के बारे में आप जानते ही हैं, मैंने पढ़ा भी रखा है। संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, वाच्य, ये सभी जो है इसी के अंतर्गत आते हैं। तो ये सबसे बड़ा जो है सेगमेंट हो गया हिंदी में। बारह प्रश्न औसतन इससे पूछे गए हैं। फिर तद्भव तत्समों से एक क्वेश्चन, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि से एक क्वेश्चन, संधि विच्छेद से एक क्वेश्चन, समास से भी एक क्वेश्चन, पर्यायवाची से एक क्वेश्चन, विलोम शब्द से एक क्वेश्चन, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यानी वाक्यांश के लिए एक शब्द, इससे भी एक क्वेश्चन, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, इससे दो प्रश्न पूछे गए हैं औसतन। आसान टॉपिक है। रस, छंद, अलंकार, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है, इस पे आपको विशेष मेहनत करनी होगी। इससे तीन क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, तो इसका अर्थ ये आप मान सकते हैं कि एक एवरेज रस से, एक छंद से, एक अलंकार से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। रचनाएं एवं रचनाकार, तो इससे तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसमें इसका अर्थ है जो हिंदी साहित्य की रचनाएं हैं, हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य से संबंधित, उनकी रचनाएं और उनके रचनाकार से संबंधित क्वेश्चन। अभी कल ही मैंने इस पे एक वीडियो अपडेट किया है और अभी एक मैं और भी इस पे वीडियो बनाऊंगा, आप उसको देखिएगा, आपका कवर हो जाएगा। बाकी हिंदी की पूरी सीरीज, पूरी सुपर सीरीज, एक एक टॉपिक पे जो है चैनल पे वीडियोस अवेलेबल है, आप जानते हैं अगर आप पहले से फॉलो कर रहे हैं। अपठित गद्यांश, एक गद्यांश दे दिया जाता है, उसमें पांच क्वेश्चन होते हैं। तो अगर कहा जाए तो ये सबसे आसान है क्योंकि ये आप बचपन से करके करते चले आ रहे हैं, क्लास फिफ्थ से लेके अपठित गद्यांश के क्वेश्चन सॉल्व करते आ रहे हैं और आपके सामने जो गद्यांश होता है उसी में आपका आंसर छुपा होता है, कहीं भी आपको ज़्यादा इधर उधर दिमाग अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये पाँच नंबर आपके ऐसे भी पक्के हो जाते हैं। फिर विविध जो ऊपर की किसी कैटेगरी में नहीं आ रहे उसमें से कुछ क्वेश्चंस जो है, जैसे विराम चिन्ह हो गया, या कुछ और हो गया हिंदी से संबंधित, तो ये सब जो है विविध में आता है। तो इस तरह से सैंतीस क्वेश्चन जो है आपके हिंदी भाषा और व्याकरण से संबंधित हैं। अब अगला महत्वपूर्ण सेगमेंट देखते हैं मैथ यानी न्यूमेरिकल एबिलिटी, संख्यात्मक योग्यता, जिससे औसतन जो है 22 प्रश्न पूछे गए हैं, कभी-कभी ज़्यादा भी पूछे गए हैं, लेकिन सात प्रश्न पत्रों का जो है औसत 22 है। तो इसमें संख्या पद्धति नंबर सिस्टम से लगभग दो क्वेश्चन सात पेपरों में पूछा गया है, इसका इसलिए इसका औसत जीरो दिखा रहा है, लेकिन हम ये मान के चलते हैं कि इससे एक क्वेश्चन आ सकता है। इसके लिए आप इस पूरे टॉपिक को पढ़ लीजिए। लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक यानी एलसीएम और एचसीएफ से दो क्वेश्चन आपके निश्चित ही हैं, हर पेपर में पूछे गए हैं। सरलीकरण यानी सिंप्लीफिकेशन से दो क्वेश्चन निश्चित हैं आपके। औसत एवरेज से एक क्वेश्चन आना ही आना है। अनुपात एवं समानुपात, ये सब आसान टॉपिक भी हैं और इनसे क्वेश्चन आपके आसानी से हल भी हो जाते हैं। और एक बात मैंने और भी अनुभव की है कि मैथ या जो है बहुत ज़्यादा कठिन स्तर की नहीं आती है, बल्कि सामान्य से प्रश्न जो है पूछे जा रहे हैं। तो आप थोड़ी सी प्रैक्टिस से अगर आप अपने अंदर इम्प्रूवमेंट ले आएंगे तो आप आसानी से जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। तो अनुपात और समानुपात में जो है दो क्वेश्चन ऑन एन एवरेज, प्रतिशत यानी प्रतिशतता में दो क्वेश्चन, लाभ हानि और छूट, इससे दो क्वेश्चन आपके आने फिक्स हैं। साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज से दो क्वेश्चन आपको आप मिलेंगे। समय और कार्य यानी वर्क एंड टाइम से दो क्वेश्चन, और इसी प्रकार से वर्क एंड डिस्टेंस यानी समय और दूरी से एक क्वेश्चन ये आपको करने हैं। फिर क्षेत्रमिति जिसमें क्षेत्रफल, आयतन इत्यादि निकालना होता है, बहुत ही टिपिकल टाइप के मतलब कठिन टाइप के क्वेश्चन नहीं होते, नॉर्मल जो है वर्क का और इस तरह के क्वेश्चन मैंने देखे सारे, तो एक क्वेश्चन इससे भी आ सकता है। सांख्यिकी एवं आंकड़ों का विश्लेषण, तो शुरुआत के चार प्रश्न पत्रों में तो ये नहीं था, आखिरी के जो है तीन प्रश्न पत्रों में इसमें से क्वेश्चन पूछे गए। एक पूरा जो है जिस तरह से पाई चार्ट के क्वेश्चन होते हैं उस तरह से क्वेश्चन दिया था, उससे चार या पांच प्रश्न उसके आधार पे दिए हैं। तो इस तरह से दो क्वेश्चन इनमें आ सकते हैं और विविध जो ऊपर की कैटेगरी में नहीं आ रहे हैं उनसे दो क्वेश्चन जो है। तो इस प्रकार से मैथ के अगर प्योर क्वेश्चंस की बात की जाए तो 22 क्वेश्चन आपको मैथ में मिलेंगे और बिल्कुल फिक्स है इनका रेशियो जिस तरह से मैंने आपको बताया है। अगर आप इन टॉपिक्स को अच्छी तरह से पढ़ लीजिए तो आप आसानी से इसको तैयार कर सकेंगे। फिर मेंटल एबिलिटी रीजनिंग, जिसमें और भी चीज़ें यानी मानसिक अभिरुचि, जिसमें आपके ट्रेड से संबंधित क्वेश्चन भी हैं कि पुलिस का व्यवहार कैसा होना चाहिए, समाज के प्रति बिहेवियर कैसा होना चाहिए, उस तरह के भी जो है आपकी एबिलिटी को परखने के लिए, आपकी आईक्यू को देखने के लिए और जो है रीजनिंग एबिलिटी को देखने के लिए। तो ये सब मिला के लगभग तिरपन क्वेश्चन होते हैं। तो इसमें अगर सबसे पहले हम वर्बल रीजनिंग यानी शाब्दिक तर्कशक्ति की बात करें तो एनालॉगी टेस्ट ये सबसे बड़ा जो है इसका जो है चैप्टर है जिससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सादृश्यता परीक्षण से 11 प्रश्न, फिर ब्लड रिलेशन यानी रक्त संबंध से दो प्रश्न, क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण वाले जो क्वेश्चंस होते हैं जिसमें अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिक दोनों टाइप के होते हैं, उससे तीन क्वेश्चन। तो इस तरह से ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, जो दिशा वाले प्रश्न होते हैं कि ए जो है दाएं मुड़ के उत्तर में इतनी दूरी गया, फिर बाएं मुड़ के इधर इतनी दूरी गया, तो प्रारंभिक बिंदु से तो उसकी को कितनी दूरी है या दिशा है, तो इस तरह के क्वेश्चन दो क्वेश्चन। फिर सीरीज टेस्ट, तो सीरीज में न्यूमेरिकल वाले भी और अल्फ़ाबेटिकल वाले भी, कि एक सीरीज दी हुई है A C D E F और उसके सामने एक नंबर दे दिया गया है, तो उसमें आपको मिसिंग नंबर ज्ञात करना, इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं ये इसका अच्छा वेटेज है, नौ क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं। तो इस तरह से एनालॉगी आपका सबसे बड़ा सेक्शन हो गया। उसके बाद जो है सीरीज टेस्ट की बात आ गई। कोडिंग डिकोडिंग वाले क्वेश्चन आसान भी होते हैं, थोड़ा सा जो है उसमें आपको जो है वर्णमाला का क्रम वगैरह अगर अच्छे से याद होता है तो बहुत आसानी से हो जाते हैं। तो इस तरह से जो है इससे भी पांच क्वेश्चन आ रहे हैं जो कि जो है अच्छा जो है वेटेज है उसका। फिर decision making and logic based question, इससे तीन क्वेश्चन, इसमें डिसीजन मेकिंग से संबंधित यानी तर्क शक्ति आपकी परीक्षण की जाती है, कथन और कारण के, के फॉर्म में पूछा जाता है। ऑर्डर अरेंजमेंट यानी क्रम व्यवस्था और अल्फाबेटिकल टेस्ट, वर्णमाला का क्रम परीक्षण, इससे तीन प्रश्न। वेन डायग्राम से चार प्रश्न, इंपॉर्टेंट है ये, वेन डायग्राम के जो है क्वेश्चंस को जो है सॉल्व कर लीजिए जिस भी बुक से आप पढ़ते हैं। विविध में दो क्वेश्चन। फिर अब नॉन वर्बल रीजनिंग की बात करते हैं, तो नॉन वर्बल का जो है ज़्यादा तो नहीं उसमें इम्पैक्ट है, लेकिन फिर भी सीरीज टेस्ट से एक क्वेश्चन, एनालॉगी से दो क्वेश्चन, क्लासिफिकेशन इसका सबसे बड़ा टॉपिक है, चार क्वेश्चन। फिर mirror image, embedded figure, paper folding, आपने देखा होगा दर्पण वाले आकृति वाले, जिसमें पहचानना होता है कि दर्पण है तो इसकी प्रतिच्छाया किस प्रकार बनेगी, तो वो इमेज से सीधे सीधे पहचानना होता है। इस तरह के दो क्वेश्चन। डाइस एंड क्यूब यानी घन और पासा से लगभग एक क्वेश्चन पूछा गया है और एक क्वेश्चन जो है मिसलेनियस हो गया। तो इस तरह से तिरपन क्वेश्चन आपको रीजनिंग से पूछे गए हैं। अब बात करते हैं कि आपको जो है तैयारी किस तरह से करनी चाहिए। तो अगर हम सामान्य ज्ञान की बात करें तो सामान्य ज्ञान में अगर आप सभी के पास कम से कम ल्यूसेंट जीके तो होगी ही, तो आप ल्यूसेंट जीके की बुक को अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो जितने भी टॉपिक्स मैंने बताए हैं वो आपके सब कवर हो जाएंगे। उसके अलावा और भी बुक्स मार्केट में हैं, आप अपने अपने सुविधा अनुसार उसको लीजिए। और अभी हम लोग इसकी टेस्ट सीरीज भी लाए लाएंगे, जो पेड भले ही होगी, अगर आप लेंगे तो आपको उससे बहुत ही लाभ होगा, क्योंकि जो लोग वीडियो का टेस्ट दे रहे हैं आप उनका रिस्पांस देख सकते हैं चैनल पे। फिर सामान्य हिंदी की बात करें तो सामान्य हिंदी में ल्यूसेंट की हिंदी भी आती है, इसके अलावा पूजा पब्लिकेशन की बुक भी आती है और पूजा पब्लिकेशन की जीके की बुक भी आती है, वो भी आप ले सकते हैं। आ, फिर उसके बाद सामान्य हिंदी में पृथ्वीनाथ पांडे, हरदेव बाहरी, तो ये दो किताबें जो है बहुत ही अच्छी हैं और मानक किताबें हैं जिनमें गलतियां जो है कोई भी नहीं है, क्योंकि इनके आधार पे जो है आयोग में चैलेंज तक किया जाता है। तो पृथ्वीनाथ पांडे, हरदेव बाहरी और इसके अलावा अन्य भी किताबें हैं, आप जो है वो भी ले सकते हैं, जैसा भी आपको उचित लगे, आपके पास पहले से बुक होगी भी। फिर रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में किरण की बुक आती है, घटना चक्र की भी बुक है और अरिहंत की भी बुक है। ये सभी बुक अच्छी हैं, ठीक ठाक हैं, आप ले सकते हैं। और SSC वाली जो है आप रीजनिंग की बुक जो है घटना चक्र की है, उससे आप जो है उसमें हल भी अच्छा दिया, उससे आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। मैथ की के बारे में मुझे बहुत ज़्यादा नॉलेज तो नहीं है, लेकिन हाँ आर एस अग्रवाल के बारे में मैं ज़रूर जानता हूँ कि एक मानक बुक है जिसमें अच्छे से जो है सब कुछ दिया हुआ है, तो आप इसकी सहायता ले सकते हैं। और सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और रीजनिंग, इन सब के वीडियोस भी जो है चैनल पे अवेलेबल हैं और इसमें तो पूरी पूरी सुपर सीरीज भी मैंने बना रखी है जो आप देख सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं और उनकी पीडीएफ्स भी अवेलेबल हैं, आप उसको पढ़िए। तो दोस्तों ये रही पूरी सिस्टमेटिक प्लानिंग। अगर आपने इस चीज़ को समझा है तो इसके अनुसार अगर आप तैयारी करेंगे तो आप जो है निश्चित रूप से बहुत ही बेहतर प्रदर्शन करेंगे और सफलता को प्राप्त करेंगे। और टेस्ट सीरीज के बारे में मैं जल्दी ही आपको जो है बताता हूँ जो है। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।